ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनोहरि। शादी संपन्न हुई, आप चारों बड़ों का आशीर्वाद अब ले सकते हैं। शादी पूरी होते ही रिश्तेदार और बारात वालों से भरे मंडप में ही मॉडर्न बहू शिखा घूंघट उतार देती है।
ओह my gosh, कितनी गर्मी लग रही है, उफ।
तभी घूंघट में से गवार बहू महुआ टन से बोलती है,
ये लो, ये मॉडर्न जेठानी जी तो स्टाइल मार रही हैं, अभी ससुराल पहुंची भी नहीं और घूंघट उतार दिया।
मधु जी जाइए और शिखा बहू को घूंघट डलवाइए, सब देख रहे हैं।
जी जी शिखा बहू, इतनी जल्दी क्या पड़ी थी घूंघट हटाने की, देख रिश्तेदार देख रहे हैं। मम्मी जी, मैं यहाँ गर्मी में उबल रही हूँ और आपको रिश्तेदार की पड़ी है, और वैसे भी आप मेरे आगे इतनी टिपिकल मत बनिए। अच्छा अच्छा चल गुस्सा मत कर, गाड़ी में बैठ जा जाकर।
मॉडर्न बहू दहेज में मिले अपने एयर कंडीशनर लगे मर्सिडीज में जाकर बैठ जाती है, तो वहीं गरीब भोला राम अपनी बेटी को दहेज में भैंस देता है। अरे समधी जी, समधन जी, मुझ गरीब के पास देने को संपत्ति नहीं है, बस ये एक भैंस है। मेरी महुआ गऊ जितनी सीधी है, अपनी बेटी आप लोगों के भरोसे सौंप रहा हूँ, आज से आपकी अमानत हुई।
चिंता मत कीजिए भाई साहब, बहू को बेटी बनाकर रखेंगे। अच्छा अब इजाजत दीजिए।
इसी के साथ मधु अपनी मॉडर्न गवार बहू की विदाई करा के ले आती है, जहां खुद पर घमंड करती शिखा कहती है,
ओ गॉड, कितना थर्ड क्लास लहंगा पहना है इस गवार देवरानी ने। अपना थोपरा देखा है, बंदरिया जैसे लाल लाल गाल कर रखे हैं, बड़ी आई मॉडर्न मैम।
दोनों के बीच में बहस छिड़ते देखकर सास बात को संभालती है।
अरे क्यों दरवाजे पर दोनों खड़ी खड़ी किचकिच कर रही हो, चलो दोनों गृह प्रवेश करो।
दोनों गृह प्रवेश करके ससुराल में आती हैं।
अब इस घर परिवार को तुम दोनों को जोड़ कर रखना है, इसीलिए प्यार मोहब्बत से रहना। प्यार मोहब्बत से, वो भी इस गवार के साथ, सवाल ही पैदा नहीं होता। मामी जी, मैं तो कुछ ही दिनों में नितिन के साथ सेपरेट हो जाऊंगी। मैं और Nitin, we are happy family.
ससुराल की दहलीज पार करने के साथ मॉडर्न शिखा के दिल में परिवार को तोड़ने की ख्वाहिश थी, जबकि गवार बहू का मन एकदम निश्चल था। अगले दिन गवार शहरी बहू को पहली रसोई करनी होती है, जहां अपने देसी खाने से महुआ सबका दिल जीत लेती है। हम्म, वाह बहू वाह, क्या बढ़िया नरम मुलायम दाल पूरी बनाई है तूने, आ हा हा हा, गांव की याद दिला दी। हाँ, दम आलू भी बहुत स्वाद बनी है। तारीफ सुनकर मॉडर्न बहू का मुंह बन जाता है।
मैंने भी आप सबके लिए कितनी मेहनत लगाकर चाउमीन पिज्जा बनाया था, किसी ने चखा भी नहीं। अरे लाला बहू, तेरा बनाया भी खा लेते हैं, अच्छा बना है चाउमीन।
शुरू शुरू में तो सब कुछ अच्छा रहता है, लेकिन एक हफ्ते गुजरते भी नहीं कि दोनों के बीच काम को लेकर झिकझिक रहने लगती है। शिखा जानबूझ के सारे काम देवरानी पर डालकर खुद कामों से बचती फिरती है।
जेठानी जी, ओ जेठानी जी, मैंने रोटी पानी कर दिया है, आप जाकर बर्तन मांज लो। नहीं, मैं नहीं मांजूंगी बर्तन, मेरे नाखून टूट जाएंगे।
यहाँ पूरा दिन काम करके मेरी कमर टूट रही है और आपको नाखून टूटने पर एक जान जा रही है। ठीक है छोड़ दो, फिर सब कुछ करने का ठेका हमने थोड़ी लिया है।
गुस्से गुस्से में गवार बहू भी फैली रसोई छोड़कर सोने चली जाती है। ये कलेश आए दिन का हो जाता है। एक सुबह,
देखो, या तो आप रोटी बना लो या सब्जी, बस चरने के लिए आ जाती हो। तुमसे अच्छी तो हमारी भैंसिया है, कम से कम चारा खिलाने पर दूध और गोबर तो भर भर कर देती है।
ये सुनकर मॉडर्न बहू का पारा हाई हो जाता है।
दो कौड़ी की जाहिल गवार, मेरा कंपेयर अपनी भैंस से करेगी? रुक तुझे मैं बताती हूँ, तनिक छू कर दिखाओ, ऐसा धोबी पछाड़ मारेंगे कि हड्डी पसली चूराम चूर हो जाए।
रगड़े झगड़े में आवाज से सास ससुर और दोनों के पति भी आ जाते हैं।
हे भगवान, अरे ओ गांव वाली शहर वाली दूर हो, दोनों की दोनों। अरे घर के ही काम है, मिल बांट कर कर लिया करो। मम्मी जी मैं इस गवार के साथ टॉलरेट नहीं कर सकती। अरे तो हमने क्या कहा, हमारे साथ टॉयलेटवा में जाने को है। जस्ट शट अप, जाहिल कहेंगे। टॉलरेट का मतलब बर्दाश्त करना होता है। मम्मी जी अब आप बंटवारा कर दीजिए।
अपनी मॉडर्न बहू के बंटवारा मांगने पर सास के दिल पर चाकू की तरह लगता है। वो रोते हुए बोली,
इतनी छोटी मोटी लड़ाई झगड़ों के लिए बंटवारा ही क्यों? Because इस गवार के साथ मैं नहीं रह सकती। ठीक है तो बंटवारा होगा।
अगले दिन सास मॉडर्न गवार बहू के बीच बंटवारा करती है, जिसमें चंट मॉडर्न बहू घर का आलीशान हिस्सा और सुख सुविधाओं की सारी चीजें मांग लेती है।
मम्मी जी घर का ये हिस्सा मैं ले रही हूँ और ये फ्रिज, ए सी, मिक्सर ग्राइंडर, ये सब कुछ भी, क्योंकि ये सारी चीजें मेरी गवार देवरानी के मतलब की नहीं हैं।
जहां सुविधा की सारी चीजें मॉडर्न बहू हड़प लेती है, वहीं बंटवारे में गवार बहू कोई चतुराई नहीं दिखाती। उसके हिस्से में मिट्टी का एक मटका और घर का मिट्टी वाला हिस्सा आता है। तभी ससुर नम आंखों से बोले, अरे हर चीज का बंटवारा तो तुम दोनों ने कर ही लिया है, अब बता दो हम बूढ़े बुढ़िया को कौन करेगा?
आप हमारे साथ रह जाइए, पापा जी और माँ जी इस गवार के साथ रह लेंगे। वैसे भी सास को अपनी साइड लेने का मतलब है उसकी रोक टोक सुनना, मुझे वो नहीं चाहिए।
बंटवारा के बाद मॉडर्न बहू की जिंदगी मजे में कटने लगती है, जबकि गवार बहू के सामने चिलचिलाती गर्मी का मौसम चुनौती बनकर खड़ा था। महुआ, इस कच्चे हिस्से में हम कैसे रहेंगे? चलो कहीं किराए पर रह लेंगे, इससे तो अच्छा ही रहेगा ना।
नहीं सजनवा, हम उसी ससुराल में दुल्हन बनकर आए थे, यहीं रहेंगे और इस मॉडर्न मेम के अकल ठिकाने लगाएंगे।
गवार बहू उस जगह की साफ सफाई करती है और वहीं झोपड़ी डाल लेती है। सुबह की किरण फूटते ही भैंस जोर जोर से रम्हाती है।
अरे शाबाश हमारी चंपा, और जोर से चिल्ला, घटा फाड़ दे ताकि उस मॉडर्न मेम की नींद उड़ जाए। उफ, ये गवार देवरानी की बफेलो तो बुफर की तरह शोर कर रही है, इसे जाके बताती हूँ।
गुस्से में तमतमाई मॉडर्न बहू शॉर्ट सी नाइटी डालकर बाहर आ जाती है, जहां गवार बहू भैंस को नहला रही थी।
ए राजा जी, ए राजा जी, एकरे त रहल बा जरूरत मोहरत खूबसूरत होई। ओ गवार कहीं की, चुप कर अपनी भैंस को। ए श श चुप चुप, अरे चुप।
शिखा जैसे ही भैंस को आंखें दिखाती है वो सींग हिलाने लगती है।
इसकी भैंस की आंख ये भी इस गवार जितनी ढीठ है।
गुस्से गुस्से में शिखा पानी बंद कर देती है।
अरे ओ पागल चट्टी, पानी काहे बंद कर दिया? क्योंकि मोटर मेरे हिस्से में है, पानी तुझको नहीं दूंगी। अभी बतावत है इसको तो।
गवार बहू दीवार में गोबर के उपले पाथने लगती है, जिसे देखकर मॉडर्न बहू नाक भौं चढ़ा लेती है।
अरे ओ देहातन, दीवार क्यों गंदी कर रही है? ओ मंदबुद्धि, बिन भेजे की तुझसे बात कर रही हूँ मैं। ये दीवार हमारे हिस्से में आई है, हम यहाँ पर उपले पाथे या संडास करें, हमारी मर्जी। अब ज्यादा भचर भचर मत करो, चलो फोटो निकलो। इस गवार पौड़म को समझाना भैंस के आगे बीन बजाने जैसा है।
बड़बड़ाते हुए शिखा अंदर चली जाती है। बंटवारे के बाद भी गवार मॉडर्न बहू के बीच का कलेश नहीं मुक्त होता। दोनों एक दूसरे की परेशानी बढ़ाते ही रहते हैं। मगर इस सब के बीच में कोई पिस रहा था तो दोनों के पति और सास ससुर। कभी गवार बहू गोबर से पूरा हिस्सा लीप देती तो मॉडर्न बहू उसके हिस्से में कचरा डाल देती। एक दिन शिखा किसी किटी पार्टी में जाने के लिए तैयार होती है, तभी गवार बहू खिड़की से झांकती है।
आज तो मैं खूब मस्ती करूंगी। ये इतना फैशनदार कपड़े पहन के कहाँ जा रही है, बड़ा स्टाइल मार रही है। इसको तो दिन में तारे दिखाएं हम आज।
महुआ घर के बाहर पूरे हिस्से में गोबर फैला देती है। इधर फैशन मारते हुए मॉडर्न बहू जैसे ही ऊंची हील पहनकर घर के बाहर निकली तो फिसल कर गिर जाती है।
Ouch mama, my legs, ouch mama, my legs. <laughs> क्या हुआ मॉडर्न जेठानी जी, लेग का लगपुस बन गया क्या? यू बहन जी, तुझे ये जानबूझकर किया ना, मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं, नाक में दम कर दिया है देहातन।
दोनों के बीच में महाभारत शुरू हो जाती है। तभी सब मिलकर उन्हें छुड़ाते हैं।
अरे क्या कर रही हो तुम दोनों बेशरम, तुम दोनों खुशी खुशी रहो, इसलिए घर का बंटवारा कर दिया। मेरे दिल पर क्या गुजर रही है तुम्हें इससे मतलब नहीं, बस लड़ती झगड़ती ही रहती हो। सालों से इस परिवार को जोड़ कर रखा था तो तुमने अलग अलग कर दिया, मगर ये टाइम तुम दोनों पर भी आना है। हाँ।
अपनी सास के आंसू देखकर दोनों को बड़ा पछतावा होता है।
Mummy ji I am sorry, मैंने अपनी खुशी के लिए आपको देखा नहीं। मुझे अलग नहीं रहना है, साथ में रहना है।
अंत में दोनों गवार मॉडर्न बहू सुलह करके बंटवारा खत्म कर लेती हैं और खुशी खुशी मिलकर रहने लगती हैं।